सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। आज बीकॉम पार्ट थर्ड ईयर के पेपर GST के बारे में डिस्कस करेंगे। Introduction of GST, type of GST and rates. परिभाषा क्या है, कितने प्रकार के GST होते हैं, रेट क्या होते हैं, इंडिया में कैसे अप्लाई हुआ, अभी कितने देशों में लागू हुआ है, इसका संक्षिप्त विवरण देखेंगे। इंडिया में दो तरह के टैक्स होते हैं, एक होते हैं डायरेक्ट टैक्स, एक होते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स में अपन पढ़ रहे थे इनकम टैक्स, जो पिछले वीडियो में पढ़ा है, सेकंड कॉरपोरेट टैक्स, थर्ड है वेल्थ टैक्स। लेकिन आज बात करेंगे इनडायरेक्ट टैक्स, क्योंकि इंडिया में दो तरह के इनडायरेक्ट टैक्स बचे हैं, GST गुड्स एवं सर्विस टैक्स और कस्टम ड्यूटी। GST आने से पहले अलग-अलग प्रकार के टैक्स होते थे जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट लगाती थी, उसको आगे अपन देखेंगे। तो इनडायरेक्ट टैक्स दो प्रकार के हैं। अभी फर्स्ट है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जिसमें बहुत सारों टैक्स को मर्ज करके GST लागू किया है, और सेकंड है कस्टम ड्यूटी, यानी कस्टम ड्यूटी को GST से बाहर रखा है। यानी दो तरह के इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं। GST GST goods एवं service tax, one nation one tax, यानी एक राष्ट्र एक कर। हिंदी में वस्तु सेवा कर कहा जाता है। आप इसे बहुस्तरीय यानी मल्टी लेवल टैक्स भी कहते हैं। ये एक प्रत्यक्ष यानी इनडायरेक्ट टैक्स है, जिसे बाद में कई प्रकार के इनडायरेक्ट टैक्स जैसे वेट हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, और बहुत भी बहुत इससे अलावा और भी बहुत टैक्स हैं की जगह रिप्लेस पर लगाया गया है। और 1 जुलाई 2017 से पूरे भारत में GST लागू कर दिया है। सरल शब्दों में GST वस्तुओं सेवाओं पर लगने वाले इनडायरेक्ट टैक्स हैं जो मूल्यवर्धन यानी वैल्यू एडिशन पर लगता है। आप इसे कुछ इस प्रकार समझ सकते हैं कि बिक्री के हर बिंदु पर GST लगता है। Tax levied at every point of sales. Bharat में GST ने लगभग सभी वस्तुओं सेवाओं पर लगने वाले विभिन्न प्रकार के केंद्रीय राज्य अप्रत्यक्ष कर, जैसे एक्साइज ड्यूटी हो गया, वेट हो गया, सर्विस टैक्स हो गया आदि की जगह ले ली है। पर फिर भी कुछ प्रोडक्ट हैं जिन पर अभी भी GST नहीं लागू होता है, जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट, शराब जिसको अल्कोहल लिकर। यानी इनडायरेक्ट टैक्स बहुत सारे टैक्स हो गया, जैसे excise duty, VAT, service tax, इनको मर्ज करके यानी इनके स्थान पर रिप्लेस करके GST लागू किया है। लेकिन कुछ टैक्स हैं जिन पे अभी भी GST लागू नहीं है, जैसे पेट्रोलियम, डीजल और शराब, अल्कोहल। अब देखते हैं इतिहास, GST क्या है, कब इंडिया में लागू हुआ। तो वर्तमान में 160 देशों में GST लागू हैं।
सर्वप्रथम बात करें वर्ल्ड में तो फ्रांस देश में उन्नीस सौ चौवन में GST लागू हुआ था। भारत की बात करें तो विजय केलकर की अध्यक्षता में केलकर टास्क फोर्स कमेटी 2004 में GST लगाने की अनुशंसा की थी। यानी इंडिया के अंतर्गत विजय केलकर की अध्यक्षता में कमेटी गठित हुई, जिसका नाम था केलकर टास्क फोर्स कमेटी। इसने GST लगाने की अनुशंसा की। बाद में एनडीए सरकार ने 29 दिसंबर 2014 को संसद यानी सदन में 122वां संशोधन GST बिल प्रस्तुत किया। यानी 122वां बिल संसद में पेश किया। अपन इंडिया के अंतर्गत कोई भी लॉ बनने से पहले बिल लाया जाता है, जो कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति द्वारा पारित किया जाता है। उसके बाद वो लॉ कानून बन जाता है, यानी विधेयक बन जाता है। तो <clears throat> जो बिल होता है, बिल था वो 122वां संविधान संशोधन जो 29 दिसंबर 2014 को लाया गया संविधान में। बाद में 6 मई 2015 को इसे लोकसभा में और 3 अगस्त 2016 को राज्यसभा में पारित कर दिया। और 8 सितंबर 2016 को राष्ट्रपति की सहमति मिलने के बाद ही संविधान का 101वां संविधान अधिनियम बना दिया, यानी GST एक्ट जो 101वां संविधान संशोधन करके बना दिया। यानी जब इसको 29 दिसंबर 2014 को एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन बिल लाया, 6 मई 2015 को लोकसभा में पारित हो गया और 3 अगस्त 2016 को राज्यसभा में भी पारित हो गया। जब 8 सितंबर 2016 को राष्ट्रपति के सिग्नेचर हो गए तो वो लॉ बन गया, कानून बन गया और लागू हो गया। संविधान में तीन नए आर्टिकल जोड़े जो दो सौ छियालीस A, two seventy nine A, two sixty eight one, ये तीन आर्टिकल तो जोड़े, लेकिन एक आर्टिकल तीन सौ अड़सठ ए हटा दिया गया और 11 आर्टिकल में संशोधन किया और अनुसूची सिक्स और सेवन में संशोधित किया। और उसके बाद भारत में 1 जुलाई 2017 से संपूर्ण भारत में GST लागू कर दिया मोदी सरकार ने। जब GST लागू हो गया तो उसको लागू करने के बाद निम्नलिखित GST बिल लाए गए और वो भी पारित करवाए गए। फर्स्ट था state goods and service tax bill 2017 SGST, centre goods and service tax bill 2017 CGST, integrated goods and service tax bill 2017 IGST, union territory goods and service tax bill 2017 UTGST और goods service tax bill compensatory to state bill 2017। ये GST लागू होने के पहले बिल लाए गए। All bill was brought into the Lok Sabha 2027 मार्च 2017 को तीनों बिल एक साथ लाए, पास हो गए लोकसभा से 29 मार्च 2017 यानी दो दिन बाद पास हो गए। और उसके बाद 12 अप्रैल 2017 को प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति के सिग्नेचर हो गए, ये भी अधिनियम लॉ बन गए। ये राज्यसभा में क्यों पेश नहीं किए? क्योंकि वित्त से संबंधित बिल थे और वित्त से संबंधित बिल को लोकसभा में पास नहीं किया जाता है, डायरेक्ट सॉरी राज्यसभा में नहीं ले जाया जाता, डायरेक्ट लोकसभा में ले जाने के बाद राष्ट्रपति के पास सीधा भेजा जाता है। Indirect tax of centre and state government convert under GST. अब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के कौन कौन से टैक्स थे जो GST में मर्ज कर दिए? सेंट्रल डिपार्टमेंट के वो टैक्स थे, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी हो गया, एडिशनल एक्साइज ड्यूटी हो गया, उत्पादन शुल्क लगता था वो अब GST के अंतर्गत आ गया है। सर्विस टैक्स सेवा शुल्क हो गया, काउंटर वेलिंग ड्यूटी यानी कोई प्रतिफल शुल्क था, ड्यूटी थी, वो भी अब GST के में इंक्लूड कर दी। एडिशनल ड्यूटी ऑफ कस्टम, अब कस्टम का कुछ भाग GST में इंक्लूड किया है, कुछ को अभी GST से बाहर रखा गया है। सर चार्जेज हो गए, education and secondary higher education cess हो गया। ये पहले अलग लगते थे, जब एक्साइज ड्यूटी लगाते थे, एडिशनल एक्साइज ड्यूटी लगाते थे, तब एजुकेशन और सेकेंडरी एजुकेशन सेस लगता था, अब ये बंद हो गए हैं। स्टेट गवर्नमेंट के कौन से टैक्स थे जो GST में इंक्लूड कर दिए? वेट हो गया, सेल टैक्स हो गया, परचेज टैक्स हो गया, एंटरटेनमेंट टैक्स हो गया, luxury tax, lottery tax, state surcharge and cesses leviable on the above as of now. अब कुछ टैक्स अभी भी हैं जो GST में इंक्लूड नहीं हैं। बेसिक कस्टम ड्यूटी यानी कुछ भाग था वो इंक्लूड किया था, बाकी ड्यूटी को बाहर रखा गया है कस्टम ड्यूटी को। एक्साइज ऑन लीकर जो पेय पदार्थ हैं, शराब वगैरह, इनको भी बाहर रखा है। प्रॉपर्टी टैक्स को बाहर रखा है, स्टाम्प ड्यूटी को भी बाहर रखा है। पेट्रोलियम पदार्थ जो है उनको बाहर रखा गया है। मोटर स्पिरिट यानी पेट्रोल, डीजल, नेचुरल गैस, इन सबको बाहर रखा गया है। और हवाई जहाज़ जो उनके ईंधन को भी अपन बाहर रखा गया है GST से। सामान्य GST सभी प्रकार की वस्तुओं एवं सेवाओं की सप्लाई पर लगते हैं। अब ये जो GST लगेगा वो गुड्स एंड सर्विस की सप्लाई पर लगेगा।
सरल शब्दों में पेट्रोलियम प्रोडक्ट, एल्कोहल को छोड़कर बाकी सभी प्रकार की वस्तुओं सेवाओं पर GST एक्ट डिफाइन किया गया है या लागू किया गया है। सप्लाई पर GST लागू होगा। नॉर्मली दो प्रकार, दो तरह की सप्लाई ट्रांजैक्शन होते हैं जिसके तहत सेंटर GST को सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करती हैं। यानी सप्लाई पर टैक्स लगेगा और जो कलेक्ट करेगी वो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी। फर्स्ट है इंट्रा स्टेट सप्लाई। जब वस्तुओं एवं सेवाओं का ट्रांजैक्शन एक ही राज्य के बीच होता है तो वहाँ पर वो सप्लाई इंट्रा स्टेट सप्लाई कहलाती है। जैसे राजस्थान का कोई व्यापारी है और राजस्थान के व्यापारी को ही वस्तु या सेवा का ट्रांसफ़र करता है। जैसे कोई जालोर का व्यापारी और जालोर के व्यापारी ने जोधपुर के व्यापारी से कुछ चीज़ें खरीदी या बेची तो जो वो टैक्स लगेगा वो इंट्रा स्टेट टैक्स लगेगा। Inter state supply, inter state supply वो सप्लाई होती है जो एक राज्य से दूसरे राज्य में, जैसे राजस्थान के राज्य ने एमपी राज्य को वस्तु सेवाओं का सप्लाई किया तो वहाँ पर इंटर स्टेट सप्लाई लागू होती है। Type of taxes under GST. अब कितने प्रकार के टैक्स होते हैं जिसे टैक्स कलेक्ट किया जाता है। फर्स्ट है goods and service tax SGST, दूसरा है central goods and service CST, CGST, integrated goods and service IGST, union territory goods and service tax UTGST. अब S D S S G S T यानी state goods and service tax कहाँ पर लागू होता है? S D S T refer to tax payable on the sales of service and product within state. जब एक ही राज्य में माल का ट्रांसफ़र होता है तो एस GST लागू होता है। जैसे राज जालोर के व्यापारी ने जोधपुर के व्यापारी से माल खरीदा या सेवा का हस्तांतरण किया तो एस GST लागू होगा। अब एस GST किसके स्थान पर लागू किया? पहले वैल्यू एडेड टैक्स लगता था, वेट लगता था, एंट्री ड्यूटी लगती थी, स्टेट सेल्स टैक्स लगता था, एंटरटेनमेंट लगता था, सरचार्जेस लगता था, इसकी जगह एस GST लग गया। Central goods and goods service tax यानी C G S T. The tax levied on the supply of the interstate product is C G S T. जब माल का स्थानांतरण इंट्रा स्टेट सप्लाई के अंतर्गत होता है तो सी GST लगेगा। यानी जब वस्तु एवं सेवाओं का सप्लाई एक राज्य एक ही राज्य में एक जिले से दूसरे जिले में होता है तो दो तरह के टैक्स लगेंगे, G S C S G S T और सी GST.
अब ये किसके स्थान पे लगाया गया? ये लगाया गया है central service tax, central excise duty, CST, cess इत्यादि टैक्स के बाद के स्थान पर ये लगाया गया है। Union territory goods and service tax, जो केंद्र शासित प्रदेश है वहाँ पर ये टैक्स लगाया जाएगा। वहाँ का कोई व्यापारी और वहाँ से वस्तु सेवाओं की सप्लाई करता है तो ये ये टैक्स लगाया जाएगा। वो कौन कौन से हैं? Union territory Andaman Nicobar, Daman and Diu, Chandigarh, Dadra Nagar, ये बहुत सारे हैं, दस ग्यारह हैं जो जहाँ पर यूटी GST लागू होगा। इंटीग्रेटेड गुड्स एंड सर्विस, जब माल की सप्लाई एक राज्य से दूसरे राज्य पे होती है तो ओनली एक ही प्रकार का टैक्स लगेगा, जो ये IGST. The business transfer service and product from one state to another need pay from the GST. तो एसजीएसटी और सीजीएसटी एक ही राज्य के अंतर्गत ट्रांसफ़र होती है वस्तु सेवा, तो वहाँ पे लगेगा, जबकि आईजीएसटी एक राज्य से दूसरे राज्य पे लगेगा, यूटीजीएसटी केंद्र शासित प्रदेशों पर लगेगा। एग्जाम्पल भी देख लेते हैं अपन। GST दो पर दो तरह की सप्लाई होती है, इंट्रा स्टेट सप्लाई और inter state supply. Intra state supply में सी GST और एस GST लगेगा, जबकि इंटर स्टेट सप्लाई में आई GST लगेगा। एग्जाम्पल देखते हैं। एक इंट्रा स्टेट सप्लाई हुई, GST रेट्स के अनुसार GST लगेगा, दो हिस्सों में सीएसटी और GST बढ़कर सरकारों में चला जाएगा। उदाहरण के तौर पर जैसे एक जयपुर के व्यापारी ने दस हज़ार का कच्चा माल खरीदा, उस पर GST के अट्ठारह परसेंट के अनुसार अट्ठारह सौ रुपये बने। जैसे कोई व्यापारी है, उसने कुछ माल खरीदा दस हज़ार रुपये का, अट्ठारह परसेंट के रूप से GST लगाया तो सेंट्रल गवर्नमेंट नौ परसेंट और स्टेट गवर्नमेंट नौ परसेंट टैक्स का हिस्सा बराबर रूप में कलेक्ट करेगी। इंटर स्टेट सप्लाई जब एक राज्य से दूसरे राज्य पे होता है तो इंटर स्टेट सप्लाई होती है, यानी IGST। जैसे ये माल बेचा दस हज़ार रुपये का, अट्ठारह अट्ठारह परसेंट रेट है तो अट्ठारह सौ रुपये ओनली केंद्र सरकार को चले जाएंगे, इसमें राज्य सरकार को कुछ हिस्सा नहीं मिलेगा। बाद में सर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को फंड देगी, उस उसमें कुछ हिस्सा फिर टैक्स के रूप में दे देगी। अब GST में इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है? पहले क्या होता था, कास्केडिंग इफेक्ट होता था, टैक्स के ऊपर टैक्स लगता था और उसको व्यापारी को फ़ायदा नहीं होता था। GST आने के बाद अगर कोई व्यापारी किसी ने माल खरीदा, उसमें कुछ टैक्स दिया, फिर उसने माल बेचा तो उसमें जो टैक्स लेगा तो जो दिया वो टैक्स कम कर देगा, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगी उसको।
तो एक फर्नीचर बनाने वाला है राम, उसने मोहन से बाईस सौ रुपये की एक लकड़ी खरीदी, फर्नीचर खरीदा। उसे फर्नीचर बनाकर पेंटर को तीन हज़ार आठ सौ पचास रुपये में बेच दिया। पेंटर ने उसे पेंट करके पचपन सौ रुपये के अंतिम ग्राहक को बेच दिया। यानी कि एक फर्नीचर राम ने खरीदा था, वो बाईस सौ में खरीदा था, उसके बाद पचपन सौ में अंतिम ग्राहक को बेच दिया। GST की रेट टेन परसेंट है। मान लिया टेन परसेंट रेट है तो अपन को इनपुट टैक्स क्रेडिट कैसे मिलेगा? मोहन ने राम को लकड़ी बेची बाईस सौ रुपये में, वस्तु का मूल्य दो हज़ार था, बाईस सौ रुपये का GST बना और दो सौ रुपये सरकार को देने थे। उसके बाद राम ने पेंटर को फर्नीचर, राम ने पेंटर को फर्नीचर बेच दिया तीन हज़ार आठ सौ पचास में। तीन हज़ार आठ सौ पचास में से तीन सौ पचास रुपये GST बना उसका टेन परसेंट, लेकिन उसने क्या किया, दो सौ रुपये पहले दे रखा है, तो अब कितने रुपये देगा वो, डेढ़ सौ रुपये ही देगा, क्योंकि दो सौ रुपये का इनपुट टैक्स क्रेडिट उसको मिल जाएगा। उसके बाद पेंटर ने ग्राहक को फर्नीचर बेच दिया, ग्राहक को, अंतिम उपभोक्ता को, कितने में, पाँच हज़ार रुपये में। तो पाँच हज़ार का टेन परसेंट पाँच सौ GST बना, लेकिन उसने तीन सौ पचास रुपये तो ऑलरेडी पे कर रखे हैं जब उसने फर्नीचर खरीदा था। तो अभी इसको कितना पे करना है, पाँच तीन सौ पचास का इनपुट क्रेडिट मिल जाएगा तो डेढ़ सौ रुपये मिलेंगे, तो डेढ़ सौ रुपये का पे करेंगे। तो गवर्नमेंट को कितना पेमेंट हुआ, दो सौ रुपये तो फर्स्ट में, फिर डेढ़ सौ रुपये, फिर डेढ़ सौ रुपये, टोटल पाँच सौ रुपये के रूप में GST का पेमेंट हो गया जो लास्ट में ग्राहक से वसूल किया है। अब GST की रेट देखें तो वर्तमान में GST में पांच प्रकार की रेट दे रखी है। जीरो परसेंट जिसमें GST नहीं लगता, फाइव परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है, एट्टीन परसेंट है और ट्वेंटी एट परसेंट है। और इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो हेल्थ और एजुकेशन का सेस लगा सकती हैं, ये स्टेट गवर्नमेंट डिपेंड करता है। अब रजिस्ट्रेशन, GST में रजिस्ट्रेशन किन व्यापारियों को करना करवाना पड़ेगा? हाँ, तो नॉर्मल चालीस, पहले बीस लाख था, अब चालीस लाख जिसकी लिमिट होगी एनुअल बिजनेस की, चालीस लाख तक GST में पंजीकरण पंजीकरण की आवश्यकता नहीं है। और कुछ पहाड़ी एरिए हैं उनमें ये बीस लाख हैं। अगर इनसे क्रॉस होता है तो आदमी उसको व्यापारी को GST में रजिस्ट्रेशन करवाने की ज़रूरत पड़ेगी।
रिटर्न की बात करें तो वैसे रिटर्न अलग अलग प्रकार के होते हैं, लेकिन नॉर्मल रिटर्न तीन रिटर्न भरे जाते हैं हर व्यापारी द्वारा, जो कि कुल सेल्स, परचेज और टैक्स से जुड़ी जानकारी होती है। G S T R one महीने के अगले महीने की फ़र्स्ट दस तारीख तक भरा जाता है। G S T R two अगले महीने की पंद्रह तारीख को भरा जाता है, जबकि G S T R three उस महीने सभी क्रय और विक्रय की खरीदारियों को मैचिंग करने के लिए अगले महीने की बीस तारीख तक भरा जाता है। और जी एस टी आर एक एनुअल रिटर्न होता है जो लास्ट में भरा जाता है। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.